दोस्तों CTET के आंसर की में एक कन्फ्यूजन जो आपको हो रही होगी, कई लोगों ने मेरे से पूछा भी है कि ये जो आंसर की में एक दो तीन चार है वो ठीक है, ये नाइन का क्या मतलब है? कई जगह पे आपको नाइन दिख रहा होगा और आपके पेपर में भी अगर है तो आप ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आंसर की तो सबका यहाँ पे है ही। देखिए यहाँ इंग्लिश वाले में भी है, इधर नीचे हिंदी में था, है ना। तो ऐसे नाइन जो है कई जगह पे देखने को मिल मिल रहे हैं। मतलब ज़रूरी नहीं कि हर दिन के पेपर में मिले, लेकिन कई जगह पे नाइन है। मैंने भी मिलाया तो एक दो जगह मुझे भी नाइन दिखा। एक और चीज़ है कि जैसे यहाँ पे एक और तीन दोनों है, इसका भी क्या मतलब है? तो एक का तो आप समझ में आ गया होगा कि ये दोनों ही सही है। और नाइन का मतलब होता है कि आपने कोई भी उत्तर लगाया तो या नहीं लगाया, सबको उसमें मार्क्स मिल जाएगा, समझ गए। तो वो उनके अपने इंटरनल जो होता है ना, बहुत क्वेश्चन कंफ्यूजिंग हो जाते हैं या जो भी कारण रहा हो, तो जिनमें उन्होंने आंसर की में नाइन दिया है, तो इसमें आप सभी लोग को देखिएगा कि जो आपका नाइन को छोड़ के जो आप मार्क्स काउंट करिएगा उसमें प्लस वन हो जाएगा, चाहे आपका जो भी लेवल पे रहे, ठीक है। और ये एक तरह से उनकी अपनी प्रॉब्लम के कारण होती है, तो वो उसमें वो सबको कंसीडर करते हैं, जितने भी लाख बच्चे एग्ज़ाम दिया उस दिन। ये भी ध्यान रखिएगा, जैसे मान लीजिए ये उनतीस दिसंबर का है, उनतीस दिसंबर के ये वाले हिंदी सेक्शन में अगर है तो इसी वाले हिंदी सेक्शन में, ये भी बात ध्यान में रखिएगा। ये मत सोच लीजिएगा कि अब हिंदी जैसे यहाँ पर भी किसी का पेपर वन है, किसी का पेपर टू है, तो अगर हिंदी पेपर टू वाले में नाइन है, मतलब सिंपल सी बात है, आपका जो अपना आंसर की है उसके अंदर अगर नाइन दिख रहा है आपको तभी आपको मिलेगा, है ना। अगर वो आपका आंसर की नहीं है, सिंपल सी बात, तो उसमें एडिशन नहीं होगा, आपका है तो उसमें मिल जाएगा। यही इसका एब्रीविएशन है।